राखी सावन्थ को बॉलीबूट की ड्रामा पुईन के नाम से जाना जाता है राखी अक्सर अपने अजब गजब कारनामों के चलते सुर्ख्यां बटोडती है लेकिन आज राखी को एक कारनामा करना भारी पड़ गया जिसके लिए राखी को पुलिस ने इचालान भेजा है दरसल राखी सावन्थ पर मुंबई की एक व्यस्ततम सडक पर ट्रैफिक रूल्स ब्रेक करने का आरोप लगा है जिसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया में वाइरल हो रहा है वाइरल वीडियो में राखी कार के बाहर नजर आ रही है और उनकी कार के पीछे लंबा जाम लगा है वहीं जाम को लेकर राखी कह रही है हम जहां से खड़े होते हैं लाइन वहीं से शिरू होती है इस वीडियो के वाइरल होने के बाद राखी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है हाला कि अब तक इस पर राखी की कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है वाइरल वीडियो को सोशल मीडिया में शेयर कर मुंबई लोखंडवाला ओशिवरा सिटीजन एसोशियेशन ने राखी के पब्लिसिटी स्टंट की आलोजना की है एसोशियेशन ने सोशल मीडिया पोस्ट के कैप्शन में लिखा कि ये किस तरह का व्योहार है कानून की नजर में हम सब बराबर है ऐसा ट्रेफिक जाम लगा कर कोई क्यों बचना चाहिए क्या आपको नहीं लगता कि इस महिला पर कारवाई होनी चाहिए चालान कहा है जिसके बाद ओशिवरा पुलिस ने गाड़ी मालिक को ट्रेफिक नियमों को तोड़ने के आरोप में इचालान भेजा है बताया जा रहा है कि गाड़ी राकी सावंत के नाम पर रजिस्टर नहीं है हाला कि किस के नाम पर है इसका खुलासा नहीं हो सका है बता दे राकी सावंत इन दिनों अपने बॉइफ्रेंड आदिल खान दुरानी को लेकर भी खूब सुर्ख्या बटो रही है राखी इन रश्टी के हर मुद्दे पर अपनी राय बेबाकी से रखने के लिए भी जानी जाती है बॉलिवूर्ट से जुड़ी इसी तरह की तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और खबर के बारे में अपनी राय भी जरूर कमेंट करें